तो वेलकम बैक फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल hindi gk tricks पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एल्केन, एल्कीन और एल्काइन के सामान्य सूत्रों के बारे में। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि इनकी आप पहचान कैसे कर सकते हैं सामान्य सूत्र, क्योंकि एग्जाम में एक नंबर में यानी कि अमूमन पूछ लिया जाता है किसी भी कंपटीशन एग्जाम में जिसमें साइंस आता है कि एल्केन का सामान्य सूत्र क्या होता है, एल्कीन का सामान्य सूत्र क्या होता है या एल्काइन का सामान्य सूत्र क्या होता है। इनकी पहचान मैं आपको बताऊंगा क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एल्केन का, एल्कीन का, एल्काइन का उदाहरण है। तो चलिए करते हैं शुरू। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एल्केन के बारे में, यानी नंबर एक पर हम बात कर लेते हैं एल्केन के बारे में। एल्केन है ना, इसका सामान्य सूत्र क्या होता है एल्केन। तो देखिए इसका जो सामान्य सूत्र होता है ये होता है C N H two N plus two, ये इसका सामान्य सूत्र होता है, ध्यान रखना है। C N H two N plus two alkane का सामान्य सूत्र होता है। साधारण मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर जो हाइड्रोजन की संख्या होती है कार्बन की संख्या के दो गुने से दो ज़्यादा होती है। अब आपको कोई भी हाइड्रोकार्बन आपको दिया हुआ है, यानी हाइड्रोकार्बन क्या होती है, इसमें सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन होते हैं। तो वहाँ पर अगर आपसे पूछा है कि ये एल्केन है, एल्कीन है, एल्काइन है, तो आपको कार्बन की संख्या गिननी है और हाइड्रोजन की संख्या गिननी है। अगर कार्बन की संख्या यानी हाइड्रोजन की संख्या कार्बन की संख्या के दो गुने से दो ज़्यादा है तो आप कह सकते हैं कि ये क्या है, एक एल्केन है। जैसे उदाहरण मैं आपको बताता हूँ इसके यहाँ पर एग्जाम्पल अगर मैं देखूँ, देखो यहाँ पर अगर एक कार्बन लेता हूँ मैं, यहाँ पर कार्बन कितने लेता हूँ मैं, एक, सी वन लेता हूँ, तो अब हाइड्रोजन की संख्या कितनी होगी, एच टू, एन की जगह वन आ जाएगा, प्लस टू हो जाएगा, यानी कि क्या बनेगा सी वन, आप लिखें देखिए दो एक ना दो और दो चार, सी एच फोर, तो सी एच फोर हो जाएगा। इसका नाम मेथेन होता है, यानी कि मीथेन होता है। आईयूपीएसी इसका नाम जो मेथेन होता है। आप चाहे तो अगर किसी को नहीं पता है आईयूपीएसी तो आप कमेंट कर सकते हैं कि आईयूपीएसी में नाम कैसे लिखें, यानी आईयूपीएसी में नाम लिखने का जो वीडियो है वो मैं आपको बना कर दे दूंगा अगर आप कमेंट करते हैं तो। उसके बाद है अगर यहाँ पर आप दो कार्बन यानी कार्बन की संख्या दो लेते हैं तो यहाँ पर आप लिखेंगे सी टू, है ना, और हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे, देखिए दो, एन की जगह आ जाएगा दो और प्लस कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा सी टू, दो दूनी चार है ना, चार में दो डालेंगे कितना हो जाएगा छः, तो सी टू एच सिक्स हो जाएगा। और इसका नाम क्या होता है, एथेन होता है। तो इसका नाम क्या होता है, मीथेन या मेथेन, है ना, एन जुड़ जाता है इसमें, और इसका नाम होता है इथेन या एथेन, ठीक है, क्योंकि एक कार्बन को हम मैथ कहते हैं, दो को एथ कहते हैं, तीन को प्रोप, चार को ब्यूट, इस तरह से इनका आईयूपीएसी नाम होता है। अगर आपसे आता है तो सही है, नहीं आता तो मैं फिर से बोल रहा हूँ, आप कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही साथ आप देख सकते हैं इसका स्ट्रक्चर कैसे खुलता है। देखिए सी और सी, यानी दो सी यहाँ पर हो गए हैं। अब कितने कार्बन है यानी हाइड्रोजन है छः, तो एक दो तीन, यानी यहाँ पर ये हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन आएगा, यहाँ पर हाइड्रोजन आएगा और यहाँ पर भी हाइड्रोजन आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कार्बन कार्बन के बीच जो बनता है यहाँ पर सिंगल बॉन्ड बनता है। तो हम कह सकते हैं कि एल्केन में जो कार्बन कार्बन के बीच होता है वो कैसा बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड होता है। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया एल्केन का सामान्य सूत्र होता है C N H two N plus two होता है, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है। ध्यान रखना है हाइड्रोजन की संख्या कार्बन की संख्या के दो गुने से दो ज़्यादा होती है, ठीक है। तो आई होप आपको एल्केन के सामान्य जानकारी अगर आपसे पूछी जाएगी तो इतना ही पूछा जाएगा। आईयूपीएसी नाम के लिए आपको मैंने बता दिया है, अगर आपको नहीं आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट नंबर दो एल्कीन के बारे में। तो अब है हमारे पास एल्कीन, है ना, एल्केन हमारा हो चुका है एल्कीन। अब एल्कीन के अगर मैं सामान्य सूत्र की बात करूं तो सामान्य जो इसका सूत्र होगा, इसका जो सूत्र होगा वो होता है सी एन और एच टू एन, यानी एल्केन का आपको ध्यान रखना, मैं साइड में लिख देता हूं जिससे कि आपको पह, इसकी पहचान रहे। तो एल्केन का जो हमारा सूत्र होता है ये होता है C N H two N plus two. और यहाँ पर देखिए एल्कीन का अब जो हमारा सूत्र आ गया है एल्कीन, है ना, ये आ गया है C N H two N, यानी कि यहाँ से दो कम हो गए हैं। तो एल्कीन में जो होता है सामान्य सूत्र C N H two N होता है, मतलब हाइड्रोजन की संख्या कार्बन की संख्या की सिर्फ दो गुनी होती है, एल्केन में दो ज़्यादा थी। अब यहाँ पर अगर मैं कार्बन कार्बन के बीच आपको बॉन्ड बताऊं तो ये बनता है कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड, यानी जैसा मैंने आपको बताया था कि एल्केन में कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है, यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। अब अगर मैं इसका आपको एग्जाम्पल कोई दूँ, है ना, एग्जाम्पल, तो देखिए सबसे पहली बात ये आपको ध्यान रखना है कि अगर मैं यहाँ पर कार्बन एक लेता हूँ तो हाइड्रोजन हमारे इसके दो गुने यानी कितने होंगे, दो होंगे। और ध्यान रखना है इसका कोई अस्तित्व नहीं होगा, क्यों? क्योंकि मैं यहाँ पर आपको इसका दिखा देता हूँ रीजन कि कार्बन जो होता है हमारे पास कार्बन, कार्बन का जो इलेक्ट्रो यानी परमाणु संख्या छः होती है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है one S two, two S two और टू पी टू। अब अंतिम कक्षा को संतृप्त करने के लिए इसे कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, एक दो, यानी कि एक यहाँ पर फिल करेगा, एक यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो बॉन्ड बनाने के लिए आप यूँ कह सकते हैं अष्टक बनाने के लिए, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास टू कोमा फोर आया है, अंतिम कक्षा में या तो ये चार त्यागेगा या फिर चार को ग्रहण करेगा, क्योंकि हाइड्रोजन की जो आप कह सकते हैं विद्युत ऋणात्मकता होती है कार्बन से कम होती है, तो ये कितने लेता है यहाँ से चार का बंध बनाता है, सहसंयोजक बंध बनाता है ये चार से। तो यहाँ पर सिर्फ कार्बन के साथ कितने बंध बनते हैं, दो बंध बनते हैं, तो यहाँ पर इसका कोई अस्तित्व नहीं होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि इसका अस्तित्व नहीं होगा एल्कीन में। तो एग्जाम्पल जो होगा इसका, मैं आपको कह सकता हूँ कि कार्बन कितने लेने हैं हमको, दो लेने हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा सी टू और हाइड्रोजन की संख्या से दो गुना हो जाएगी तो कितना हो जाएगा four, C two H four, नाम हो जाएगा इसका एथीन, क्योंकि एल्केन में एन जुड़ा था, यहाँ पे ईन जुड़ेगा तो एथीन हो जाएगा। स्ट्रक्चर मैंने आपको बताया कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है और कार्बन कितने बंध बना सकता है, मैक्सिमम चार ही बना सकता है, ना ही उससे कम ना ही उससे ज़्यादा, है ना। तो चार बंध बनाता है, कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो गया। अब यहाँ पे देखिए कितने हाइड्रोजन है, चार हाइड्रोजन है ना, है ना, एक यहाँ जुड़ जाएगा और एक यहाँ जुड़ जाएगा, एक यहाँ और एक यहाँ। आप चाहे तो इसको ऊपर भी लगा सकते हैं। अब देखिए कार्बन के पूरे चार बंद बना, एक दो और दो चार, इसके देखेंगे एक दो और दो चार। तो इस तरह से ये था एल्कीन और एल्कीन का सामान्य सूत्र। पहचान मैंने आपको बता दी है। इसमें जो बनता है यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड बनता है, यहाँ पर डबल बॉन्ड बनता है। अब बात करते हैं एल्काइन के बारे में। नंबर तीन पर हमारे पास है एल्काइन। अब देखिए एल्काइन के सामान्य सूत्र की अगर मैं बात करूं, सामान्य सूत्र है ना, तो ये होता है हमारे पास C N H two N minus two. यहाँ पर मैं आपको लिख देता हूँ, तीनों में आपको अंतर समझ आ जाएगा। तो एल्काइन है ना, alkane, ane, alkene, alkyne, Y N E है ना। तो इसका सूत्र होता है C N H two N minus two. Carbon carbon के बीच यहाँ पर बनता है ट्रिपल बॉन्ड, ध्यान रखना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एल्केन में प्लस टू यानी हाइड्रोजन की संख्या दो गुनी से दो ज़्यादा होती है, और एल्कीन में जो हाइड्रोजन की संख्या होती है वो कार्बन की सिर्फ दो गुनी होती है, और एल्काइन में कार्बन के दो गुने से भी दो कम होती है। अब अगर हम बात करें यहाँ पर बॉन्ड की, तो मैंने आपको बता दिया है कि कार्बन कार्बन के बीच यहाँ पर कितने बॉन्ड बनते हैं, ट्रिपल बॉन्ड बनते हैं। एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूँ, देखिए फिर से अगर यहाँ पर आप सिर्फ एक कार्बन लेते हैं तो हाइड्रोजन की संख्या कितनी होगी, एक का दो गुना कितना होता है भाई, एक का दो गुना दो होगा, और दो में से दो जाएगा तो यहाँ पर जीरो, मतलब अगर आप एक कार्बन लेते हैं तो हाइड्रोजन कितने होंगे, जीरो होंगे, तो इसका कोई अस्तित्व होगा ही नहीं, है ना। तो इसलिए यहाँ पर इसमें एक कार्बन का कोई अस्तित्व नहीं होता है। तो इसका एग्जाम्पल क्या होगा, अगर आप दो कार्बन लेते हैं तो सी टू हो जाएगा, और हाइड्रोजन की संख्या कितनी हो जाएगी, कार्बन के दो गुने से दो कम होती है, तो दो दूनी चार से दो कम कितना हो जाएगा, एच टू हो जाएगा। स्ट्रक्चर अगर आप इसका खोलेंगे तो स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, कार्बन कार्बन के बीच मैंने बताया ट्रिपल बॉन्ड बनते हैं, तो तीन बॉन्ड बन जाएंगे यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच, दो हाइड्रोजन है तो एक इधर ऐड हो जाएगा और एक इधर ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पर मैंने आपको बताया था कार्बन कितने बंध बना सकता है, मैक्सिमम चार बॉन्ड बना सकता है, ठीक है। तो एक दो तीन और एक ये चार, एक दो तीन और एक ये चार, तो इनकी बैलेंस यानी ये भी क्या होगा, इनके अंतिम सभी संतृप्त हो चुकी है। तो एल्केन, एल्कीन और एल्काइन मैंने आपको बता दिया है। एक बात और ध्यान रख लेनी आपको, नंबर चार पर इसका सामान्य सूत्र पूछा जा सकता है, alkyl. देखिए alkyl ये एक आप कह सकते हैं कि एल्केन से ही बनता है। यहाँ पर वाई एल ग्रुप जुड़ जाता है। यहाँ पर क्या होता है, जो एल्कीन का सामान्य सूत्र था C N H two N plus two है ना, यहाँ से क्या होता है, एक हाइड्रोजन यानी हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पर कार्बन के दो गुने से दो ज़्यादा थी, तो यहाँ से एक हाइड्रोजन क्या हो जाता है, रिप्लेस हो जाता है C N H two N plus one इसका सूत्र होता है। इसको काय से दर्शाते हैं, आर से दर्शाते हैं ना, आर से। और यहाँ पर कोई भी क्रियात्मक समूह हाइड्रोजन की जगह आकर जुड़ जाता है। तो इस तरह से ये जो होता है इसका सूत्र होता है। और यहाँ पर जो एक हाइड्रोजन होता है यहाँ पर कोई भी जुड़ जाता है आकर। तो फ्रेंड्स आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो, इसको लाइक कीजिए और अगर आप चाहते हैं आईयूपीएसी नाम सीखना तो कमेंट कर दीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।